Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग देखेंगे Chapter 9 Fuels. ओके, और इसके पहले के जो चैप्टर है उसका वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं, या तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, वहां से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग पढ़ेंगे और समझेंगे क्या कुछ कहा गया है। आइए हम लोग देख लें। When we run around for a while, जब हम लोग थोड़ा देर के लिए हाँ आसपास दौड़ते हैं, आसपास खेलते हैं, ओके, तो हम लोग क्या फील करते हैं बताइए। We feel tired after some time, थोड़े देर में हम लोग ना थकावट महसूस करने लगते हैं। In fact whenever we do any work involving physical activity, हाँ फिजिकल एक्टिविटी से रिलेटेड कोई भी वर्क अगर हम लोग करते हैं, we feel tired after some time, बस कुछ देर के बाद हम लोग ना थकावट महसूस करने लगते हैं, टायर्ड फील करते हैं। Okay, why is this so, ऐसा क्यों है? हाँ आइए हम देखेंगे। This is because when we do some work, जब भी हम लोग कुछ काम करते हैं, we use up a part of the energy stored in our body. हमारे बॉडी में जो एनर्जी स्टोर्ड है उस एनर्जी का कुछ पार्ट हम लोग यूज कर लेते हैं। ओके, इसलिए हम लोगों को थकावट महसूस होता है। आगे देखेंगे, where do we get this energy from. हाँ, where do we get this energy from, मतलब ये एनर्जी हम लोग कहाँ से पाते हैं। We get energy from the food we eat, जो फूड आइटम हम लोग खाते हैं वहाँ से हम लोग को ना एनर्जी मिलता है। A substance that produces energy on burning is called a fuel. अब देखिए यहाँ से फ्यूल का डेफिनेशन हमको मिल गया। फ्यूल हम किसको कहते हैं? A substance that produces energy on burning, burn करने के बाद जो एनर्जी प्रोड्यूस करता है उस तरह के सब्सटेंस को हम क्या कहते हैं ना, फ्यूल कहते हैं। Okay, hence food can be thought of as a fuel for our body. और इसलिए ना फूड को हम लोग हाँ कंसिडर कर सकते हैं किस तरह से, फ्यूल के रूप में। हमारे बॉडी के लिए फ्यूल के रूप में हम फूड आइटम को कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि वहीं से हमको एनर्जी मिलता है। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे Types of Fuels. ओके, ये हमारा टॉपिक होगा। Next, fuels are available in solid, liquid और गैसियस फॉर्म्स। देखिए जो फ्यूल्स है वो कितने स्टेट में पाए जाते हैं, है ना, gaseous form, solid form, liquid form. तो वो कुछ भी हो सकता है, सॉलिड फॉर्म में हो सकता है, लिक्विड फॉर्म में हो सकता है, या फिर गैसियस फॉर्म में हो सकता है। कौन? Fuels. ओके, एग्जाम्पल के लिए देखिए, wood, coal, coke and cow dung cakes are some examples of solid fuels. तो ये जो है wood, okay, coal, और कोक और फिर काउडंग, केक्स, ये सब क्या है ना, सब सॉलिड Fuels के एग्जाम्पल्स हैं। वही लिक्विड फ्यूल के देखिए, केरोसिन, हाँ, petrol, diesel are examples of liquid fuels. Okay, ये सब लिक्विड Fuels के एग्जाम्पल्स हैं। अब दूसरा है हमारे पास, आ, तीसरा टाइप का जो है गैसियस फॉर्म में लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, जिसको हम लोग शॉर्ट में कहते हैं एलपीजी। ओके, और है कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस, हाँ, इसको हम लोग शॉर्ट में क्या लिख रहे हैं ना, सीएनजी, हाँ, compressed natural gas. Piped natural gas PNG and biogas, ये सब जो है ना, सब क्या है ना, गैसियस Fuels के एग्जाम्पल्स है। ओके, हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, पिक्चर में दिखाया गया है, आ, ये बर्निंग वुड, ये यहाँ पे वुड बर्न कर रहा है और वुड के बर्न करने से जो एनर्जी मिल रहा है उसका क्या उपयोग हो रहा है, तो फॉर कुकिंग पर्पस के लिए। फिर यहाँ पे देखिए पेट्रोल, हाँ, पेट्रोल को फिल किया जा रहा है कार में और उससे कार रन करेगा। और लास्ट में हम क्या देख पा रहे हैं, ये, ये हमारा है सिलेंडर, एलपीजी सिलेंडर। हाँ, तो ये फर्स्ट फिगर में हम देख पा रहे हैं ना सॉलिड फ्यूल को। यहाँ पे हम क्या देख पा रहे हैं, सॉलिड फ्यूल। ओके, और बीच वाला फिगर में क्या दिखाया गया है, लिक्विड फ्यूल। हाँ, ये फ्यूल जो है ना लिक्विड फ्यूल है। और लास्ट में क्या दिखाया गया है, वैसा फ्यूल जो गैस के रूप में रहता है, यानी कि गैसियस फ्यूल। ओके, आइए हम बात करेंगे यूजेज ऑफ Fuels. हमारे लाइफ में फ्यूल का, फ्यूल का क्या-क्या यूजेज है इसके बारे में बात करेंगे। आ, we, we now know that fuels provide, uh, produce energy on burning, है ना। प्रोड्यूस करना मतलब देना। ओके, बर्न करने के बाद एनर्जी प्रोड्यूस करना मीन्स देना। ओके, तो एनर्जी ऑन बर्निंग, बर्न जब करता है फ्यूल तो हमको क्या देता है ना, एनर्जी देता है। Okay, energy is required for many purposes, बहुत सारे पर्पस के लिए हमको एनर्जी चाहिए। We need energy for cooking, हाँ कुकिंग करेंगे उसके लिए भी एनर्जी चाहिए। For movement of trains, trains move करते हैं वहाँ भी एनर्जी लगता है। Automobiles and aeroplanes, for generating electricity, for running various machines and so on. इस तरह के और भी जितने भी एक्टिविटीज हैं सभी में हम लोगों को ना एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है। Okay, for getting energy we use different types of fuels in different situations. अलग अलग सिचुएशंस में हम लोग अलग अलग टाइप्स के फ्यूल का यूज़ करते हैं। किस लिए फ्यूल का यूज़ कर रहे हैं, तो एनर्जी को प्राप्त करने के लिए। ये हम लोग समझ गए कि एनर्जी पाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं ना, Fuels यूज करते हैं। ओके, तो ये था यूजेज ऑफ Fuels. अब आगे देखेंगे हम लोग को Domestic Fuels क्या होता है। Domestic Fuels, डोमेस्टिक कहने का मतलब हो रहा है ना घर में जो फ्यूल यूज होता है उसको हम लोग कहते हैं Domestic फ्यूल। ओके, घर में जो भी फ्यूल यूज होता है उसको हम क्या कहते हैं ना, Domestic फ्यूल कहते हैं। आइए देख लें।
In the early ages man discovered fire, है ना, फायर का डिस्कवर्ड हो, डिस्कवरी हुआ। Okay, man discovered fire and learn cooking, और कुकिंग करने के लिए सीख लिए। हाँ, पहले के ज़माने की बात है कि लोग ना फायर का आविष्कार किए और फायर के बारे में जानकारी प्राप्त किए और कुकिंग करने के लिए सीख लिए। नेक्स्ट है, at that time it was wood that was mainly used as the fuel. और उस समय ना मेनली क्या यूज हो रहा था? वुड। हाँ, वुड, लकड़ी। ओके, लकड़ी का इस्तेमाल होता था किसके लिए? तो एनर्जी प्राप्त करने के लिए, इसलिए लकड़ी को फ्यूल के रूप में यूज किया जा रहा था उस समय। Okay, later cow dung cakes, फिर उसके बाद काउ डंग केक्स का यूज होने लगा। Coal, okay, kerosene also started getting used as domestic fuels. तो यहाँ पे ना Domestic Fuels के अगर एग्जाम्पल्स हम लोग से पूछा जाए तो हम लोग दे सकते हैं। पहला तो वुड हम लोग दे सकते हैं, ओके, फिर काउ डंग केक्स देंगे, हाँ, कोल, कैरोसिन्स, ये सब क्या है ना, आ, ऐसे फ्यूल्स हैं जिसका हम लोग घरेलू में, घर में उपयोग करते हैं। ओके, ये सब Domestic Fuels के एग्जाम्पल्स हो गए। नेक्स्ट देखिए, these fuels are used even now, आजकल भी ये सब फ्यूल्स यूज होते हैं। इन सम हाउस होल्ड्स, हाउस होल्ड मतलब घर का जो काम काज है उसमें घरेलू एक्टिविटीज में यूज किया जाता है। It is gaseous fuels like LPG, PNG and biogas that are now commonly used as domestic fuels. तो आज के डेट में ज़्यादातर इस्तेमाल क्या हो रहा है ना, एलपीजी, सीएनजी, बायोगैस, ये सब भी Domestic Fuels हैं और आज के डेट में इसका ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। Now there these are cleaner fuels, ये सबको हम लोग क्लीनर फ्यूल्स कह रहे हैं। अब क्लीनर फ्यूल्स क्या होते हैं ना, क्लीनर फ्यूल्स इसलिए कहा गया है ये सबको, एलपीजी और पीएनजी है ना, ये बायोगैस, ये सबको क्लीनर फ्यूल क्यों कहा गया है? क्योंकि ये है ना स्मोक प्रोड्यूस नहीं करती है। They do not produce a smoke on burning and do not leave any ash after burning. Burn करने के बाद पॉल्यूशन नहीं फैलाते हैं, ओके, स्मोक रिलीज नहीं करते हैं। इस कारण से इसको ना क्या कहा गया है, इसको कहा गया है क्लीनर फ्यूल्स। ओके, तो ये हम लोग समझ गए क्लीनर फ्यूल्स क्यों कहा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे है, these cleaner fuels are convenient to use. ये सब क्लीनर फ्यूल जो है इसको यूज करना आसान है, convenient to use and are more efficient, और ज़्यादा हम लोग को uh, फ़ायदा होता है इसको यूज करने से। They are also more eco friendly. Eco friendly कहने का मतलब हो गया ना, हमारे इन्वायरमेंट को ये हानि नहीं पहुंचाते, यानी ज़्यादा स्मोक रिलीज नहीं करते। अब हमारे पास राइट साइड यहाँ पे है डायग्राम जो बायोगैस प्लांट को दिखा रहा है। ओके, ये पिक्चर बनाने के लिए आ जाता है कभी कभी एग्जाम में, तो हम लोग पिक्चर बनाने के लिए सीख लेंगे। हाँ, ये बायोगैस प्लांट है। ओके, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वेल टाइप का बना हुआ है। ओके, इसके बारे में पिक्चर केवल हम लोग जान लें। और यहाँ से ना गैस रिलीज हो रहा है, जो गैस रिलीज होता है उसके लिए यहाँ पे पाइप्स लगे हुए हैं। ओके, तो नेक्स्ट हम लोग डू you know को देख लें। नीचे अपना है डू you know. हाँ, the ash by product of coal combustion. हाँ, जब कोल बर्न करता है ना तो क्या बनता है ना, एश। ओके, राख जिसको हम लोग कहते हैं, is used as filler for things like the tennis racket and golf balls. तो ये जो बॉल्स है ना, हाँ, कौन कौन से बॉल, रैकेट की बात की गई है, टेनिस बॉल की बात की गई है। ओके, ये सब के के बीच में जो मटेरियल फिल होता है वो क्या होता है ना अपना एस। ओके, इसका हम लोग यूज कर लेते हैं। तो आइए यहाँ पे जो अपना प्रोडक्ट बना कोल के बर्न करने के बाद वो भी अपना बेकार नहीं जा रहा है, उसको भी हम लोग यूज कर ले रहे हैं। नेक्स्ट है fuels for transportation. Transportation means क्या हो रहा है बता दीजिए। ट्रांसपोर्टेशन मीन्स हो रहा है ना एक जगह से दूसरे जगह जाना, तो इसके लिए भी हमको Fuels चाहिए। हाँ, तो इसमें कौन कौन से Fuels आएंगे इसके बारे में बात करेंगे हम लोग। आइए, तो trains were earlier run with the help of steam engine. Okay, देखिए ये जो ट्रेन्स है ना, पहले ट्रेन्स कैसे चलते थे, तो स्टीम इंजन से चलते थे। स्टीम इंजन मतलब भाप का इंजन। हाँ, उसमें से वाटर को बॉयल कर किया जाता था और फिर उससे वेपर को क्रिएट किया जाता था, वेपर बनता था, उससे इंजन चलता था। ओके, तो उसको नाम दिया गया था स्टीम इंजन। हाँ, ये हम देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट पिक्चर में दिखाया गया है। इन दिस इंजन्स, इस तरह के इंजन्स में क्या होता था, steam was produced by burning coal. Coal को पहले बर्न कर किया जाता था और कोल को बर्न करने के बाद ना स्टीम प्रोड्यूस किया जाता था। स्टीम मतलब हम लोग समझ लें ये water vapour. Okay, water vapour है स्टीम, कोल को बर्न करके प्रोड्यूस किया जाता था। Nowadays train engines use either electricity और डीजल। आज के डेट में जो ट्रेन चलते हैं वो या तो डीजल से चलते हैं या तो फिर इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग किया जाता है। तो इलेक्ट्रिसिटी और डीजल ये दोनों से आज के डेट में ट्रेन्स चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम देख सकते हैं अलग अलग पिक्चर दिखाया गया हम लोगों को। ये ऑटो रिक्शा हम लोग देख सकते हैं, यहाँ पे डीजल और पेट्रोल, हाँ ये सब लिक्विड फ्यूल का यूज करता है, सीएनजी से भी चलता है। इसके बाद एरोप्लेन्स है और यहाँ पे बस है। तो इसमें से अलग अलग टाइप के Fuels यूज हो रहे हैं।
आइए यहाँ पे थोड़ा पैराग्राफ में डिटेल है हम लोग को देख लें। Vehicles like buses, cars, scooters run on petrol और डीजल। ये पेट्रोल या तो फिर डीजल से रन करते हैं। कौन कौन? बसेस, कार्स, स्कूटर्स। ओके, इधर एरोप्लेन्स की बात करें तो aeroplanes commonly use a high refined kerosene based fuel known as aviation turbine fuel. इसको शॉर्ट में क्या बोला गया है ना, ए टी एफ। देखिए A T F, A T F का पूरा नाम क्या हुआ? एविएशन टरबाइन फ्यूल। ओके, और इस फ्यूल का यूज कहाँ हो रहा है? तो एरोप्लेन्स को रन करने के लिए। हाँ, ये देख लिए हम लोग। फिर आता है buses, auto rickshaws, okay, and cars now prefer to use C N G as their fuels. तो आज के डेट में ना ये सी एन जी यूज़ किया जा रहा है किसमें? बसेस में, ऑटो रिक्शाज में। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादा पॉल्यूशन नहीं फैलाते हैं। This is because C N G powered vehicles have lower maintenance cost and better efficiency. Better efficiency मतलब ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है हम लोगों को उससे। हाँ, उसका लो मेंटेनेंस करना पड़ता है, मेंटेनेंस में ज़्यादा खर्च नहीं है। तो कौन से? जो सी एन जी से रन करते हैं उस तरह के व्हीकल्स को। Also C N G is a better green fuel. इसको ग्रीन फ्यूल क्यों कहा गया? तो ग्रीन फ्यूल कहने के पीछे एक ही पर्पस है कि ये हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट नहीं करते हैं, बहुत कम मात्रा में करते हैं। ओके, है ना, स्मोक उतना ज़्यादा मात्रा में स्मोक रिलीज नहीं करते हैं जितना आपका डीजल और केरोसिन से होता है। It causes less air pollution. देखिए क्या लिखा है, it causes less air pollution, मतलब सी एन जी से जो व्हीकल्स चल रहे हैं ना वो पॉल्यूशन बहुत न के बराबर करते हैं। Is more eco friendly and causes less harm to the health of humans and animals. तो एनिमल्स और ह्यूमंस के हेल्थ को ये अफेक्ट नहीं करते हैं। ओके, तो ये तो थे Fuels फॉर व्हीकल। अब नेक्स्ट हमारे पास है एक एक्टिविटी, इसको हम देख लेते हैं। ओके, आइए हम लोग यहाँ पे करेंगे एक्टिविटी। तो एक्टिविटी में क्या कहा गया देखिए, select three modes of transportation. हाँ, मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को सिलेक्ट किया है। That are often used for travelling, travel करने के लिए यूज होता है। उसमें से विद इन द सिटी, हाँ, between two cities and between two countries. क्या कहा गया ना, मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को हम लोग को सिलेक्ट करना है और इसमें से ऐसे सेलेक्ट करना है वैसे मीन्स को जिसका उपयोग हम लोग सिटी में ही, सिटी के अंदर ही ट्रैवल करने के लिए यूज करते हैं। और दूसरा है बिटवीन टू सिटीज, यानी दो सिटीज़ के भी एक सिटी से दूसरा सिटी जाने के लिए यूज करते हैं। और बिटवीन टू कंट्रीज, और एक कंट्री से दूसरा कंट्री जाने के लिए यूज करते हैं। उस तरह के मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट को यहाँ पे हम लोग को नोट आउट करना है। तो देखिए हम लोग क्या कर लेंगे। पहला तो है within the city mode of transportation. तो सिटी के अंदर हम लोग ट्रैवल करते हैं, क्या यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग, बाइक लिख सकते हैं। ओके, बाइक का इस्तेमाल करते हैं। इसमें से फ्यूल एज, तो इसमें क्या यूज करेंगे हम लोग, पेट्रोल का यूज कर लेते हैं। ओके, पेट्रोल का यूज कर लेते हैं। चलिए दूसरा है बिटवीन टू सिटीज़। तो एक सिटी से दूसरा सिटी जाना है तो हम लोग यहाँ पे कार का इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, कार या तो फिर बस, है ना, बहुत सारे हैं, तो कोई भी आप लिखिए, है ना, जैसे हम लोग लिख करते हैं। ओके, तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, एरोप्लेन्स। और इसमें से क्या फ्यूल हो जाएगा, तो A T F, aviation turbine fuel. Okay, ये हम लोग यहाँ पे नोट कर लेंगे। तो ये तो था आ, मेरा एक्टिविटी जो कि कंप्लीट हो गया है। अब नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे fuels for generating electricity. So आज के वीडियो में बस इतना ही। So I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.